Hello and welcome to Magnetic Craft दोस्तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कुछ केटरिंग के काउंटर्स देखी ये नया डिजाइन हमने अभी बनाया है तो मैं इसके बारे में आपको बता दूँ इसमें जो है बुडन का काम है वुडन का और प्लाइबोर्ड का काम है और स्टील की फ्रेमिंग हमने इसमें की है आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर कॉंबिनेशन है और कितना बड़ी हालू किस का आ रहा है हमारे यहां हर तरह के catering के counters बनते हैं, apply board में हों या steel में हों तो दोस्तो catering का जो काम है वह बहुत ही चलने वाला काम है काफी लोग हमारे यहां से all over India से आते हैं के catering के counter के set up बनाके ले जाते हैं तो इसमें 20 counter का set चलता है, 40 counter का set चलता है और बीच बीच में उसमें राइजर भी लगा जाते हैं जो टेबल की हाइट से चेंच ज्यादा रहता है आईए मैं आपको कुछ और डिजाइन दिखाता हूँ जो हमारे हाँ कैटरिंग में बन रहे हैं देखिए यह एक नया डिजाइन है इसमें वील का डिजाइन दिया हूँ है पहले में जो है एक पूरा वील होता था इसमें हाफ वील का डिजाइन है और बढ़िया रहता है और लोंग लास्टिंग भी है और पूरा जो आपका टेबल है और टॉप है वो फोल्डिंग सिस्टम है अधिर सिस्टम है सारा फोल्डिंग है आप कहीं भी इसको ट्रांसफोर्ट में प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको हमारी टॉप रिख्ट्रे में में sum अध्यचांkt यह टोप अड़ी है इसका इधर और यह तो पूरा फोल्ड सिस्टम है इसे पकड़ दिखा टेबल को ठीक है ना यह इसकी थिकनेस आईगी टेबल की फोल्ड होने के बाद और यह फरंट है ठीक है और इसकी यह ठीक है छोल दू ठीक है यह आपका हो गया टेबल ओपन और यह टॉप रख़ें इस पर अब इस तरह से सारी टेबल से लगाकर आप एक सीरीग से बना सकते हो और अपना स्टॉल बहुत आराम से अपने function में लगा सकते हो यह देखें यह पूरा आपका एक इस टॉल हो गया तीन टेबल का ठारा फुट लंबा है यह इसमें जो टेबल की लेंध है वो 6 feet है और इसकी जो हाइट है वो 3 feet है और इसकी जो चौडाई है टॉप की यह जो टॉप की चौडाई है यह दो फीट है पूरी खाना लगाने के लिए सर्व करने के लिए काफी है दो फिट का ये अपका ये एक टेबल जा सिंगल, तीन फिट है इसकी तीकिंडर्ड साइज्ज है ये चलता है इसमें केटरिंग में बाकी आप अपने साफ से कस्टमाइज करा सकते हो अगर पांच फुट का जहीं कर दो अ कि अ